तो दोस्तों यह जो गाड़ी है Kia Keren's जो की art injector के साथ में आती है और इसमें हमने लगाई है art injector की properly लवेटो की kit जो की top and brand है LOVATO COPD 8 injector यह इसका reducer है जो की double stage है यहाँ पर हमने इसका map sensor लगाया है जो कि filter के साथ inbuilt आता है wiring के अगर हम बात करते हैं तो properly art injector के साथ में हमने इसके connector to connector fitting की है अलगी kit के इंदर connector to connector fitting नहीं आती है जो कि मैं बात करता हूं किया के लिए तो यहाँ पर हमने इसका issue लगाया है जो कि easy fast का issue है 8 injector और काफी advanced technology का issue है यह तो यहाँ पर मैं बात कर रहा था इसके injector के connector के लिए properly connector के हमने fitting की है इसमें कोई भी wire cut नहीं की है इस गाड़ी के अंदर connector साथ में नहीं आती है issue के साथ में तो उसका extra charge करना पड़ता है तो दोस्तो fitting आप देख सकते हैं को neat and clean तरीके से हमने इसके fitting की है extra wire आपको कहीं भी नजर नहीं आएगी पूरी wiring हमने triple layer में convert की है तो hello दोस्तो मैं आपका दोस्त विशाल गोला लेकर आए हैं आपके लिए नई वीडियो जो की किया केरेंस आइट इंजक्टर के लिए है C&G kit की fitting अगर अच्छे लगे तो like share जरू करना चैनल को subscribe करना ताकि C&G से related कोई भी information आपको easily मिलती रहे तो feeling wall की बात करते हैं तो हमने यहाँ पर back feeling wall लगाया है जिससे की company fitted C&G की feeling आती है किया कि किसी भी गाड़ी में C&G kit लगवाने के लिए आप हमसे contact कर सकते है contact detail आपको description में दे दी जाएंगी गाड़ी के अंदर अगर boot space की बात करें तो बहुत प्यारा boot space निकल कर आता है इसके अंदर उन्हें 12 लोगों को tank लगाया है C&G के दोनों pipe हमने ducting से cover की है proper clamping की है पूरा cylinder आप देख सकते हैं पूरा cylinder पर हमने cover को wrap किया है तो दोस्तो customer जब मेरे पास आये थे तो customer की demand केवल यही थी कि मुझे best kit चाहिए जो कि मुझे future में problem ना करे तो मैंने उनको lavato cobd के लिए suggest किया जो कि एक veteran brand है और top end brand है अलाकि मीजों के अंदर भी इसका approval है तो हमने जो इसकी switch की placement की है वो हम दिखा देते हैं आपको हमने इसका जो switch लगाया है वो यहां dashboard पर लगाया है इससे आप change over कर सकते हैं गाड़ी को तो दोस्तो changes related कोई भी आपको समस्या है कोई भी problem है या कोई भी query है तो आप हमें comment box में comment कर सकते हैं धन्यवाद जैहिन बंदे भारत